Surya Maithili साहब, अब 14 मार्च तक की एसकेएम भी अब इसमें शामिल होने की बात कर रहा है, अलग से लड़ जरूर रहा है लेकिन रणनीति वहां पर भी अब साफ हो गई है। इससे पहले ये आंदोलन और बड़ी शक्ल ले, समाधान निकालना होगा।
धन्यवाद पूजा जी। पहले तो आपको और आपके सभी दर्शकों को और पूरे देश को भारत माता की जय, वंदे मातरम और जय जय श्री राम। देखिए, अभी मैं सुन रहा था भाटी साहब को सुना मैंने, आपके सभी रिपोर्टर्स को भी सुना, और भाटी साहब जिस प्रकार से कह रहे थे कि जो पहले तो मैं उन उस जो किसान भाई है मेरा जो अब हमारे बीच में नहीं है, उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत कंडोलेंस है और बहुत दुख है मुझको।
शुभकरण,
लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूँ पूजा जी, ऐसी स्थिति आखिर आई तो आई क्यों? आप देखिए कि विगत कुछ समय में किसानों के भेष में कुछ ऐसे तत्व जो वहां पर उस आंदोलन को हाईजैक कर रहे हैं, वो अराजकता फैला रहे हैं। आप देखिए, अभी आपने एक, एक news पढ़ी होगी कि जवानों को घेर कर पराली में लाल मिर्च डालकर और आग लगा दी गई। इस प्रकार से जवानों की हत्या करने की कोशिश की गई। एक वीडियो हमने देखा जिसमें जवान को ट्रैक्टर के नीचे डालकर उसको मारने की कोशिश की गई और पत्थरबाजी हो रही है जवानों सुरक्षा बलों के ऊपर। और मैं बोलना चाहता हूं, हमारे भाटी साहब को ये कह रहे थे कि भैया हमारे तो ये साधन है ट्रैक्टर और ट्रॉली। मैं पूछना चाहता हूं, ट्रैक्टर और ट्रॉली जो है उनका कार्य खेती में होता है, खेती किसानी में होता है, सामान ले जाने के लिए होता है। जब पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने आपको कहा कि आपने अगर दिल्ली जाना है तो आप शांति से जाइए, सरकारी बसों में बैठकर जाइए, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। लेकिन पोकलेन मशीनें, जेसीबी, मॉडिफाइड ट्रैक्टर,
अरे ये तो बाद में आई है ना, शुरुआत में थोड़ी ना थी, ये तो बाद में आई है।
नहीं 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 पूजा जी, पूजा जी, दो साल पहले भी जब स्थिति इतनी गंभीर हो गई थी, आपने देखा था दिल्ली के अंदर अराजकता की स्थिति किस प्रकार से लाल किले की प्राचीर पर राष्ट्रीय ध्वज को अपमानित किया गया।
उससे पहले बॉर्डर सील कर दिए गए, दिल्ली कैसे पहुंचते? समय मेरे पास कम है सूर्य जी, देखिए चाहे जवान यहाँ घायल हो या किसान की या मौत हो, दोनों ही दुर्भाग्यपूर्ण है, ये होना नहीं चाहिए, दोनों ही हमारे हैं। तो ऐसे में आप ये बताइए टकराव क्यों है, टकराव की स्थिति क्यों बनी हुई है? जल्दी से।
मैं यही कहना चाहता हूं ना कि ये जो पूरा का पूरा आंदोलन है, इसके पीछे कहीं ना कहीं पॉलिटिकल प्रोपोगंडा है। आप देखिए, अभी आम आदमी पार्टी सरकार ने एक करोड़ रुपए का कंपनसेशन तो दिया, लेकिन जिस समय में मान साहब मुख्यमंत्री नहीं थे, वो ठोक के कह रहे थे कि हम आएंगे 2022 में और 2022-23 में जैसे ही आएंगे 22 की 22 फसलों को एमएसपी ग्रांटेड कर देंगे।
हम्म हम्म
तो आज कहां है उनका वो स्टेटमेंट दिया हुआ? अब उनके मंत्री बोलते हैं जी हम सिस्टम पे आए थे तो हमें पता चला कि स्थिति इतनी इतनी अच्छी नहीं है।
चलिए ठीक है, मैं प्रियंका गुप्ता का एक बार रुख कर लेती हूँ। समय आज मेरे पास थोड़ा सा कम है, प्रियंका जी माफी के साथ थोड़ा देर से आपके पास आ रही हूँ, लेकिन अनुराग ठाकुर सीधे तौर पर आपके कार्यकाल से यहाँ पर एक बार फिर वो कंपेयर करते हैं कि किसानों को आपने जितना अपने कार्यकाल में दिया उससे तीन गुना हम अब दे रहे हैं।
पूजा जी, मुझे लगता है कि सरकार का बैकफुट पे आना कि वो एनएसए नहीं लगाएगी, ये सबसे बड़ी जीत। आज देखिए कि आजाद भारत के इतिहास में पहली बार और सबसे बड़े लोकतंत्र में किसान अपना धरना प्रदर्शन करने जाता है तो उसको राष्ट्रद्रोह बनाने।